नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel KRITI VIDYA TUTORIALS में। मैं हूं मिथिलेश वर्मा और आज हम लोग देखेंगे सामाजिक अध्ययन। और सामाजिक अध्ययन क्लास सिक्स टू एट के लिए है। वैसे शिक्षक जो सिक्स टू एट में आर्ट्स स्ट्रीम के तहत अप्लाई करेंगे उनके लिए है सामाजिक अध्ययन। और आज हम लोग देखेंगे बिहार शिक्षक पात्रता परीक्षा में सामाजिक अध्ययन में पूछे गए प्रश्न, और यह प्रश्न 2011 का है। तो हम लोग इसको देखेंगे और इसका हम लोग डिटेल देखेंगे ताकि आपको समझ में आ जाए और ये ध्यान में रहे आपका। तो आज देखते हैं तो आज का पहला प्रश्न कि चीन और भारत के मध्य की रेखा का नाम है। चीन और भारत के मध्य जो रेखा है, मध्य की रेखा जो है उसका नाम क्या है? डूरंड रेखा, मैकमोहन रेखा, रेड क्लिफ रेखा या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर होगा वह होगा मैकमोहन रेखा। मैकमोहन रेखा होगा इसका सही आंसर। तो चीन और भारत के मध्य की रेखा को हम लोग क्या कहते हैं? मैकमोहन रेखा। तो डूरंड रेखा किसको कहते हैं, थोड़ा सा उसके बारे में भी हम लोग जानेंगे। तो भारत और चीन के बीच जो रेखा है उसको हम लोग कहते हैं मैकमोहन रेखा। मैकमोहन रेखा। और इसका निर्धारण, इस रेखा का निर्धारण 1914 में, 1914 में शिमला में, शिमला में, शिमला में मैकमोहन के द्वारा किया गया था। मैकमोहन के द्वारा किया गया था। और साथ ही साथ ध्यान रखें कि भारत और अफगानिस्तान के मध्य, भारत और अफगानिस्तान, अफगानिस्तान, भारत और अफगानिस्तान के मध्य जो रेखा है उसको कहते हैं डूरंड। डूरंड, डूरंड कौन है? तो भारत और अफगानिस्तान के बीच की रेखा को कहते हैं। और भारत और पाकिस्तान के जो बीच है, भारत और पाकिस्तान के बीच जो रेखा है उसको हम लोग कहते हैं रेड क्लिफ रेखा। रेड क्लिफ रेखा। तो अब मित्रों हम लोग समझे कि भारत और चीन के बीच कौन रेखा है? मैकमोहन रेखा, जो 1914 में शिमला में मैकमोहन के द्वारा निर्धारित किया गया था। भारत और अफगान, ये डूरंड रेखा जो आप देख रहे हैं, डूरंड रेखा है आपका भारत और अफगानिस्तान के मध्य की रेखा है, और भारत और पाकिस्तान के बीच की रेखा को रेड क्लिफ रेखा भी कहते हैं। तो हम लोग कोशिश करते हैं कि एक के साथ दो तीन प्रश्न और भी सीख जाएं। जरूरी नहीं है कि यही प्रश्न हमको पूछेगा, हो सकता है पूछ ले भारत और पाकिस्तान के मध्य की रेखा को क्या कहते हैं, तो रेड क्लिफ रेखा कहते हैं। तो ये पहला प्रश्न आपको समझ में आया होगा। अब हम लोग देखते हैं दूसरा प्रश्न। दूसरा प्रश्न है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद प्रारंभिक शिक्षा को प्रत्येक बच्चे का मौलिक अधिकार बताता है? बीस ए, इक्कीस ए, पैंतालीस या पैंतालीस ए, इसमें से कौन सही होगा? तो भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद, तो यहाँ अनुच्छेद का नाम पूछा है, प्रारंभिक स्तर, प्रारंभिक शिक्षा को प्रत्येक बच्चे का मौलिक अधिकार बताया है, तो यह सही इसका आंसर होगा बी। तो इसके बारे में हम लोग देखते हैं कि ये कौन सा संशोधन था, थोड़ा डिटेल देख लेते हैं। छियालीसवें संशोधन, छियालीसवें संविधान के संशोधन में, संविधान संशोधन और छियालीस, छियासवें संशोधन जो हुआ था वह हुआ था वर्ष 2002 में, के द्वारा देश के 6 से 14 वर्ष तक के बच्चों के लिए, ध्यान रखिएगा 6 से 14 वर्ष तक के बच्चों के लिए, बच्चों के लिए अनिवार्य एवं निःशुल्क शिक्षा की व्यवस्था की गई है। 6 से 14 वर्ष तक के बच्चों के लिए अनिवार्य एवं निःशुल्क, अनिवार्य एवं निःशुल्क शिक्षा की व्यवस्था की गई है। निःशुल्क शिक्षा की व्यवस्था की गई है तथा इसे भारतीय संविधान के, संविधान के कौन अनुच्छेद में, भारतीय संविधान के अनुच्छेद, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 21 के क में, 21 के क में, या कहिए कि 21 का ए में, 21 के क के अंतर्गत, के अंतर्गत मौलिक अधिकार के रूप में शामिल किया गया है। मौलिक अधिकार के रूप में शामिल किया गया है।
तो इसका जो सही आंसर होगा वह होगा 21 का ए। तो छियालीसवें संशोधन, छियालीसवें संविधान संशोधन जो 2002 में हुआ था, इसमें इसके अंतर्गत 6 से 14 वर्ष तक के बच्चों के लिए अनिवार्य एवं निःशुल्क शिक्षा की व्यवस्था की गई है। तीसरा प्रश्न है, प्रगतिशील शिक्षा पद्धति होती है। प्रगतिशील शिक्षा पद्धति कैसा होती है, किस प्रकार होती है? अध्यापक केंद्रित, पाठ्यक्रम केंद्रित, पुस्तक केंद्रित या बाल केंद्रित? इसका सही आंसर होगा बाल केंद्रित। बाल केंद्रित ही क्यों? तो इसमें देखिए, प्रगतिशील शिक्षा पद्धति बाल केंद्रित होती है। इस पद्धति के अंतर्गत शिक्षण सामग्री, बाल केंद्रित शिक्षा के अंतर्गत आपका बाल केंद्रित शिक्षा के अंतर्गत आपका आएगा, के अंतर्गत आपका आ जाएगा शिक्षण सामग्री, इसके अंतर्गत आपका आ जाएगा शिक्षण सामग्री, शिक्षण सामग्री आ जाएगा आपका, पाठ्य पुस्तक इसी के अंतर्गत आ जाएगा, पाठ्य पुस्तक, आपका शिक्षण विधि इसी के अंतर्गत आ जाएगा आदि सभी, ये सभी बच्चों के अनुकूल होना चाहिए, बच्चों के अनुकूल होना चाहिए। इसी को कहते हैं बाल केंद्रित शिक्षा। शिक्षण सामग्री भी बच्चों के अनुकूल, पाठ्य पुस्तक भी बच्चों के अनुकूल, शिक्षण विधि भी बच्चों के अनुकूल हो, ताकि बच्चे आसानी से किसी चीज़ को सीख सकें और अधिगम क्रिया, अधिगम की प्रक्रिया क्या हो, तेज हो सके। तो इसका सही आंसर कौन होगा? तो डी होगा। प्रगतिशील शिक्षा पद्धति होती है तो किस तरह? तो बाल केंद्रित होती है। और बाल केंद्रित शिक्षा के अंतर्गत शिक्षण सामग्री, पाठ्य पुस्तक और शिक्षण विधि सभी बच्चों के अनुकूल होना चाहिए। नेक्स्ट प्रश्न है कि शिक्षा को संविधान के किस संशोधन द्वारा समवर्ती सूची में डाला गया है। ध्यान रखिएगा, शिक्षा जो है वो समवर्ती सूची का चीज है, समवर्ती सूची में डाला गया है, तो किस संविधान के संशोधन में, कौन संविधान के किस संशोधन द्वारा? तो इसका सही आंसर होगा बयालीसवें संशोधन द्वारा। तो इसका बयालीसवें संशोधन में क्या किया गया कि बयालीसवें संशोधन जो हुआ वह 1976 में हुआ। बयालीसवां संविधान संशोधन, संविधान संशोधन वर्ष कब हुआ? 1976 में। और इसके द्वारा बयालीसवें संशोधन, संविधान संशोधन वर्ष 1976 में, इसके द्वारा आपका शिक्षा, ध्यान रखिएगा, शिक्षा, आपका जन शिक्षा, वन, जनसंख्या नियंत्रण, जनसंख्या नियंत्रण एवं परिवार नियोजन भी इसी में होगा, एवं परिवार नियोजन, जन, जनसंख्या नियंत्रण एवं परिवार नियोजन, बाट तथा माप, बाट तथा माप, बाट तथा माप, जानवर तथा जानवर तथा पक्षियों की सुरक्षा, बाट तथा माप, जानवर तथा पक्षियों की सुरक्षा, पक्षियों की सुरक्षा। आदि विषयों को, इन सभी विषयों को, इसके अलावे भी कुछ हैं, उन सबों को समवर्ती सूची में डाला गया। तो हम लोग इसमें क्या सीखे कि यदि पूछ ले कि वन किसमें है तो वन भी आपका समवर्ती सूची में है। जनसंख्या नियंत्रण एवं परिवार नियोजन भी आपका समवर्ती सूची में आता है। बाट तथा माप, जानवर तथा पक्षियों की सुरक्षा भी आपका समवर्ती सूची में आता है। सब शिक्षा को तो जान, जानते ही हैं कि सभी जानते हैं कि शिक्षा जो है समवर्ती सूची का चीज़ है। इसमें हम लोग और भी कुछ नए चीज़ों को सीख लिए। पांचवा प्रश्न है, बोल्शेविक क्रांति के नायक थे। बोल्शेविक क्रांति के नायक कौन थे? तो मार्क्स, बी में है लेनिन, तीसरा है माओ, चौथा है स्टालिन। तो हम लोग जानते हैं कि लेनिन ही बोल्शेविक क्रांति के नेता थे, हीरो थे, जो भी है। लेकिन बोल्शेविक क्रांति जो है कब हुई थी? बोल्शेविक क्रांति सात नवंबर, सात नवंबर 1917 को रूस में हुई थी, को रूस में हुई थी। बोल्शेविक क्रांति कब हुई थी? 7 नवंबर 1917 को रूस में हुई थी। और इस क्रांति के नेता कौन थे? इस क्रांति के नेता या तो कहिए कि नायक लेनिन थे, लेनिन थे। और इसे रूसी क्रांति के नाम से भी जाना जाता है। रूसी क्रांति, इसे रूसी क्रांति के नाम से भी, नाम से भी जाना जाता है। तो ध्यान दीजिएगा कि बोल्शेविक क्रांति को रूसी क्रांति भी हम लोग कह सकते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है कि मांग और पूर्ति का संप्रत्यय संबंधित है। मांग और पूर्ति का संप्रत्यय किस सब्जेक्ट से संबंधित है? राजनीति शास्त्र से, इतिहास से, अर्थशास्त्र से या समाजशास्त्र से? तो मांग और पूर्ति जो है वह संबंधित है अर्थशास्त्र से। मांग और पूर्ति का संप्रत्यय अर्थशास्त्र से संबंधित है। मांग और मांग और पूर्ति कह लीजिए या आपूर्ति कह लीजिए, जो है इसमें से में मांग और आपूर्ति में सीधा संबंध होता है। सीधा संबंध होता है मतलब क्या हुआ? सीधा संबंध होता है, इसका मतलब हुआ कि डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। इसको गणितीय भाषा में कहें तो ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। कहने का मतलब है कि अर्थात हम कहेंगे कि मांग बढ़ने पर, मांग बढ़ने पर आपूर्ति बढ़ जाता है। मांग बढ़ने पर, मांग बढ़ने पर आपूर्ति बढ़ जाती है। मांग बढ़ने पर आपूर्ति बढ़ जाती है तथा मांग घटने पर, तथा मांग घटने पर आपूर्ति घट जाती है। तो यही है मांग और पूर्ति का संबंध, और इन सबों में सीधा संबंध है और यह जुड़ा हुआ है आपका अर्थशास्त्र से। मांग और पूर्ति का संप्रत्यय अर्थशास्त्र से जुड़ा हुआ है। नेक्स्ट प्रश्न है कि उज्जैन नगरी बसी है, उज्जैन नगरी बसी है किस कौन नदी के किनारे? नर्मदा के किनारे, सतलज के किनारे, ताप्ती के किनारे या सिप्रा के किनारे? तो इसका सही आंसर होगा कि सिप्रा के किनारे। उज्जैन जो है आपका मध्य प्रदेश में पड़ता है। उज्जैन आपका मध्य प्रदेश में पड़ता है और ये सिप्रा नदी के किनारे, सिप्रा नदी के किनारे स्थित है। इस नदी के तट पर कुंभ स्नान का आयोजन भी किया जाता है। इसी नदी के साथ ये ध्यान दीजिएगा, कुंभ स्नान का आयोजन इसी नदी पे किया जाता है। इस नदी के तट पर, इस नदी के तट पर कुंभ स्नान का आयोजन किया जाता है। कुंभ स्नान का आयोजन किया जाता है। इस नदी पर कुंभ स्नान का आयोजन किया जाता है। इस उज्जैन को ध्यान दीजिएगा, उज्जैन को महाकाल की नगरी के नाम से भी जाना जाता है। महाकाल की नगरी यदि पूछा जाए तो महाकाल की नगरी, तो कौन महाकाल की नगरी किसको कहते हैं? तो उज्जैन को भी। यहाँ से भी आपका एक प्रश्न बन रहा है कि महाकाल की नगरी किसको कहते हैं, तो आप ध्यान रखिएगा महाकाल की नगरी उज्जैन को कहा जाता है। तो इस प्रश्न में हम लोग सीखे कि उज्जैन नगरी कहाँ बसी हुई है, तो सिप्रा नदी के किनारे, और इस नदी के तट पर कुंभ स्नान किया जाता है।
आठवां प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन दलहन फसल नहीं है? दलहन मतलब दाल, दलहन फसल नहीं है। तो आप जानते होंगे चना एक दाल है, मूंग एक दाल है, मखाना, अरहर, अरहर लाहर दाल, तो यह भी एक दाल है। तो कौन सा दलहन फसल नहीं है? तो मखाना जो है वह दलहन फसल नहीं है। तो ये सभी चना, मूंग, चना आप देख लीजिए, मूंग देख लीजिए और अरहर, ये सभी दलहन फसलें हैं, लेकिन मखाना जो है वह दलहन फसल नहीं है। तो इसका करेक्ट आंसर जो होगा वह होगा सी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है नौवां कि अजंता की गुफा स्थित है कहाँ पे? गुजरात में, महाराष्ट्र में, मध्य प्रदेश में या राजस्थान में? तो अजंता की गुफा जो है स्थित वह महाराष्ट्र में है। तो इसका ध्यान रखिएगा कि अजंता की गुफाएं महाराष्ट्र में, महाराष्ट्र राज्य के, ध्यान दीजिएगा थोड़ा और डिटेल देख लें, महाराष्ट्र राज्य के औरंगाबाद जिले में स्थित है। ध्यान दीजिएगा, औरंगा, औरंगाबाद जिले में स्थित है, जिले में स्थित है। अजंता की गुफाएं स्थित है। और इस गुफा का निर्माण कौन किया था? तो इस गुफा का निर्माण, इस गुफा का निर्माण गुप्त शासकों के द्वारा, गुप्त शासकों के द्वारा करवाया गया था। तो मित्रों आप समझ गए होंगे अजंता की गुफा कहाँ स्थित है, तो महाराष्ट्र में, और महाराष्ट्र के किस जिले में? तो औरंगाबाद जिले में। नेक्स्ट प्रश्न है हम लोग का टेन कि भारतीय अर्थव्यवस्था के उदारीकरण, भारतीय अर्थव्यवस्था के उदा, उदारीकरण की प्रक्रिया को प्रारंभ करने का श्रेय दिया जाता है। उदारीकरण की प्रक्रिया को प्रारंभ करने का श्रेय दिया जाता है श्रीमती इंदिरा गांधी को, राजीव गांधी को, बीपी नरसिंहा राव को या अटल बिहारी वाजपेयी को। तो ध्यान दीजिएगा पीवी नरसिंहा राव को इसका श्रेय जाता है। तो ये पूर्व प्रधानमंत्री थे हमारे, ये जो हैं वो पूर्व प्रधानमंत्री हैं। कौन? PV Narasimha Rao, PV Narasimha Rao. और ये भारतीय अर्थव्यवस्था के उदारीकरण की प्रक्रिया को आ, का श्रेय दिया जाता है। और ध्यान रखिएगा इनके शासनकाल में, ध्यान दीजिएगा इन्हीं के शासनकाल में वित्त मंत्री, इनके शासनकाल में जो वित्त मंत्री थे वह थे डॉक्टर मनमोहन सिंह, जो डॉक्टर मनमोहन सिंह के द्वारा अर्थव्यवस्था अर्थव्यवस्था में उदा में उदारीकरण में उदारीकरण की नीति अपनाई गई अपनाई गई। ध्यान दीजिएगा कि वित्त मंत्री डॉक्टर मोहन मनमोहन सिंह थे जब पर पीवी नरसिम्हा राव प्रधानमंत्री थे और डॉक्टर मनमोहन सिंह दो बार बाद में प्रधानमंत्री भी रह चुके हैं। नरेंद्र मोदी के पहले डॉक्टर मनमोहन सिंह ही भारत के प्रधानमंत्री थे और वो दो बार रहे। मराठा शासक शिवाजी का जन्म हुआ था। मराठा शासक शिवाजी का जन्म हुआ था 1605 ईस्वी में, पंद्रह ईस्वी में, सोलह ईस्वी में या 1680 ईस्वी में। तो मराठा शासक का जन्म जो हुआ था वह सोलह ईस्वी में हुआ था। तो कहाँ हुआ था? तो ये मराठा शासक कहिए कि मराठा साम्राज्य मराठा साम्राज्य के संस्थापक कौन थे? मराठा साम्राज्य के संस्थापक छत्रपति शिवाजी थे। छत्रपति शिवाजी का जन्म सोलह सौ सत्ताईस ईस्वी में शिवनेर के दुर्ग में हुआ था। शिवनेर शिवनेर के दुर्ग में हुआ था। दुर्ग में हुआ था। और शिवाजी के माता का नाम, माता का नाम क्या था? तो शिवाजी के माता का नाम जीजाबाई। शिवाजी के माता का नाम जीजाबाई और पिताजी का नाम, पिताजी का नाम शाहजी भोसले था। शाहजी भोसले था। शिवाजी के राजनीतिक गुरु राजनीतिक गुरु जो थे, शिवाजी के राजनीतिक गुरु दादा कोंडदेव थे। दादा कोंडदेव थे। और धार्मिक गुरु यदि बात किया जाए शिवाजी का, धार्मिक गुरु की यदि बात करें तो इनके रामदास थे।
तो हम लोग टोटल देख लिए। मराठा साम्राज्य के संस्थापक छत्रपति शिवाजी का जन्म सोलह सौ सत्ताईस ईस्वी में शिवनेर के दुर्ग में हुआ था। माता पिता, राजनीतिक गुरु और धार्मिक गुरु सबों के बारे में हम लोग जान लिए। नेक्स्ट है, सामाजिक अध्ययन का अर्थ है परिवार का अध्ययन, पर्यावरण का अध्ययन, समाज का अध्ययन या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो सामाजिक अध्ययन का जो सही अर्थ है वह है समाज का अध्ययन। सामाजिक अध्ययन के अंतर्गत क्या-क्या हम लोग पढ़ते हैं? सामाजिक अध्ययन के अंतर्गत हम लोग समाज की संरचना, समाज की संरचना एवं विकास का विकास का अध्ययन करते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है कि सामाजिक विज्ञान का अध्यापक निर्माता है। सामाजिक विज्ञान का अध्यापक निर्माता है किसका? राष्ट्र का, परिवार का, राजनेताओं का या अर्थव्यवस्था का। तो सामाजिक विज्ञान के जो अध्यापक होते हैं वह निर्माता होते हैं किसका? राष्ट्र का। तो इसका सही आंसर क्या होगा? राष्ट्र का, क्योंकि सामाजिक विज्ञान के अध्ययन में हम लोग सामाजिक विज्ञान के अंतर्गत क्या-क्या पढ़ते हैं? सामाजिक विज्ञान के द्वारा हम लोग क्या-क्या अध्ययन कराते हैं बच्चों को? के द्वारा अध्यापक के द्वारा अध्यापक बालकों को, बालकों में कहिए कि लोकतंत्र की भावना, लोकतंत्र की भावना, एकता की भावना, एकता की भावना, सौहार्द, सौहार्द आदि की भावना, सौहार्द आदि की भावना का विकास करते हैं, आदि की भावना का विकास करता है, जो राष्ट्र के निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। तो सामाजिक विज्ञान का अध्यापक को हम लोग राष्ट्र निर्माता भी कह सकते हैं, क्यों कि सामाजिक विज्ञान के अध्यापक लोकतंत्र की भावना, एकता की भावना, सौहार्द की भावना इत्यादि का विकास करते हैं।
नेक्स्ट प्रश्न है कि समाज की प्रयोगशाला माना जाता है किसको? अर्थशास्त्र को, भूगोल को, इतिहास को या साहित्य को? समाज की प्रयोगशाला जो माना जाता है वह इतिहास को माना जाता है। समाज की प्रयोगशाला जो है इतिहास को कहा जाता है। समाज की प्रयोगशाला इतिहास को कहा जाता है। इतिहास को कहा जाता है क्योंकि इतिहास के द्वारा, इतिहास के द्वारा समाज की संरचना, समाज की संरचना एवं इसके विकास के, एवं इसके विकास के क्रम को समझा जा सकता है। इसलिए इतिहास को समाज की प्रयोगशाला माना जाता है। जैसे हम लोग देखते हैं मिस्र की सभ्यता में नाली कैसे बने थे, उसका शहर का विकास कैसे हुआ था, तो ये सब देखने को मिलता है। और इस तरह से हम लोग कह सकते हैं कि इतिहास समाज की प्रयोगशाला है। हम लोग उससे, उसकी इतिहास के द्वारा समाज की संरचना एवं इसके विकास के क्रम को समझ सकते हैं। नेक्स्ट है कि अध्यापक को कक्षा शिक्षण का प्रारंभ करना चाहिए। किससे? छात्रों का हाल चाल पूछकर, पूर्व ज्ञान से संबंधित प्रश्न पूछकर, नए पाठ की घोषणा कर या नए पाठ के विषय वस्तु से प्रश्न पूछकर। तो इसमें जो सटीक आंसर होगा वह होगा पूर्व ज्ञान की से संबंधित प्रश्न पूछकर, प्रीवियस नॉलेज टेस्ट करके हम लोग previous knowledge test, previous knowledge test करके हम लोग आ, एक अध्यापक को कक्षा शिक्षण का प्रारंभ करना चाहिए। तो इससे क्या होता है, तो इसका सही आंसर जो होगा वह होगा बी। कक्षा शिक्षण प्रारंभ करते समय शिक्षक को अपने कौशलों का प्रयोग करते हुए छात्रों से पूर्व ज्ञान पर आधारित प्रश्न पूछना चाहिए। इससे छात्रों को, छात्रों को विषय वस्तु से, छात्रों को विषय वस्तु से संबंधित जिज्ञासा उत्पन्न होती है, जिज्ञासा उत्पन्न होती है तथा छात्र, स्वयं को विषय वस्तु विषय वस्तु से समायोजित कर लेते हैं, समायोजित कर लेते हैं। तो इसीलिए हम लोग किसी भी नए चैप्टर को शुरू करें तो उससे।